ओके, सो आज हम लोग बात करने वाले हैं financial risk management as a course. तो risk management में, finance में, स्टॉक मार्केट्स में, banking में एक गोल्ड स्टैंडर्ड प्रोग्राम है ये financial risk management का जो कोर्स है। इसका जो की एस्पेक्ट्स है वो ये है कि ये शॉर्ट टर्म है। शॉर्ट टर्म का मतलब क्या होता है, ये सिक्स मंथ से वन ईयर में खत्म हो जाता है और पूरा हंड्रेड परसेंट सीबीटी है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्टिंग है और एमसीक्यू है। लेवल वन में आपका हंड्रेड एमसीक्यूज आता है और लेवल टू में आपका एट्टी एमसीक्यूज आता है। इस कोर्स का जो टोटल कॉस्टिंग है वो आपका दो लाख रुपए आता है। कैलकुलेटर जो आपको यूज करना पड़ता है वो है Texas B A two plus instruments financial calculator. अब जैसे क्या है, इस कोर्स को आज हम लोग समझेंगे कि ये कोर्स में एक्चुअल में क्या है। सो, सबसे पहले अब जैसे क्या है, ये ग्लोबली रिकॉग्नाइज्ड कोर्स है। इसमें आप क्या-क्या चीज के बारे में सीखते हो? risk management के बारे में, equipping individuals with the knowledge and skills to identify, assess and mitigate various financial risks. ठीक है, मैं आपको कुछ-कुछ एग्जांपल देता हूं। ठीक है, मैं आपको कुछ-कुछ एग्जांपल देना चाहता हूं। सबसे पहले आप एक बात करिए एक insurance कंपनी के बारे में। आज insurance कंपनी बहुत सारा रिस्क पे बैठता है कि भाई कितना साल तक प्रीमियम आएगा एंड कब ना जाने वो आदमी मर जाएगा। Happening of a contingent event. अब बात करिए बैंक के बारे में, बैंक आज लोन्स देता है तो क्रेडिट क्वालिटी असेस करना पड़ता है इंडिविजुअल्स का एंड इंस्टीट्यूशंस का। ठीक है, सो बेसिकली जो बॉन्ड्स इशू होते हैं, आज आप देखेंगे स्टॉक मार्केट में इतना पैसा घुस रहा है बट नाइंटी परसेंट बॉन्ड में पैसा है। तो बॉन्ड जो मार्केट जो इतना बड़ा है, आज कंपनी कोई अगर अपना बॉन्ड इशू ला रहा है तो उसका रिस्क को असेस करना कि भाई कंपनी पैसा वापस देगा कि नहीं देगा, राइट। तो क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज का यहाँ पर नॉलेज आता है। उसके बाद में सर्विसेज का एक्सपोर्ट होता है India के बाहर, जो एमएनसी कंपनीज जो बेसिकली करती हैं, जो कंसल्टिंग कंपनीज जो होती हैं, जैसे आपका KPMG, ENY, Deloitte, PwC, Grant Thornton, BDO, इन सब का एक रिस्क डिपार्टमेंट है। जो एमएनसी कंपनीज हैं वो भी हमको हायर करती हैं। ठीक है, ट्रेडिंग फर्म्स, ट्रेडिंग फर्म्स हमको खोजती हैं, जैसे कि एक्सेला हो गया, फ्यूचर्स फर्स्ट हो गया। उसके बाद में जो banking ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो बड़े-बड़े बैंक्स है, गोल्डमैन, मॉर्गन स्टैनली, जो प्राइवेट इक्विटी फंड्स है, हेज फंड्स है। सो बेसिकली कॉन्सेप्ट क्या है FRM का कि भाई अगर आपको अपना रिटर्न और रिस्क देखना है तो आपको रिस्क को मैनेज करना पड़ेगा। आज हम लोग क्या बोलते हैं कि भाई मेरे को रिस्क नहीं लेना है, मेरे को रिस्क कम लेना है, मेरे को रिस्क मीडियम लेना है, मेरे को हाई रिस्क लेना है, तो उसके हिसाब से एसेट क्लास निकल के आता है। जीरो रिस्क मतलब गवर्नमेंट का कोई चीज में मैं इन्वेस्ट करूंगा, कम रिस्क मतलब मैं गोल्ड वगैरह में इन्वेस्ट करूंगा, मीडियम रिस्क मतलब मैं म्यूचुअल फंड्स में करूंगा, ज्यादा रिस्क मतलब मैं स्मॉल कैप में या फिर डायरेक्ट इक्विटी में या फिर एफएनओ में करूंगा। आप समझ पा रहे हो मेरा मतलब? तो बेसिकली ये कोर्स आपको एक बहुत अच्छा आउटलाइन देगा। आज जैसे बहुत लोग को होता है हमको क्वांट Modelling में जाना है, हमको एआई में जाना है, हमको मशीन लर्निंग में जाना है, जो आज का जो टाइम है वो भी ये कोर्स इनकॉर्पोरेट करता है। अब अगर देखा जाए तो मशीन लर्निंग का बहुत ज्यादा नहीं है, आप चाहो तो उसको स्किप कर दो, उसमें एक दो टॉपिक्स है, बट हम वैसे नहीं कराते हैं। हम लोग का जो भी लर्निंग होगा वो इन डेप्थ होगा, रियल डेटा के बेसिस पे होगा, स्प्रेडशीट्स पे होगा, उसके बिना ये कोर्स को करके कोई मतलब नहीं है। आज इतने सारे जो इवेंट्स हुए, आप देखते हो स्टॉक मार्केट में जब भी हम लोग देखते हैं आज मार्केट्स ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है, तो स्टॉक मार्केट्स में आप देखते हो जितना भी सब चीज है ना, तो वो बहुत सारे ब्लैक इवेंट से होके गुजरा है। जैसे आप देखोगे ग्रेट डिप्रेशन, सेवन एट का crisis, dot com bubble, Brexit हुआ, उसके बाद में वॉर सिचुएशंस हुए, कोरोना हुआ, but still markets are all time high. तो ये सब जो रिस्क जो है तो उसको इवैल्यूएट करना, उसको मिटिगेट करना अलग-अलग टूल से, एसेट लायबिलिटी मैनेज करना कंपनीज का, तो वो एक FRM का काम होता है, ठीक है। <coughs> सो, अगर आप देखेंगे इससे ऊपर financial risk management में कोई कोर्स नहीं है। 87,000 प्रोफेशनल्स ऑलरेडी क्वालिफाइड है जिनका FRM का डेजिग्नेशन ऑलरेडी आ चुका है। लाइक जस्ट मैं देखता था कि एक से डेढ़ महीना पहले, एक से डेढ़ महीना पहले ये जो डेटा है ये 85,000 पे था, ठीक है। अब जस्ट आप देखो ये 87,000 पे आ गया। तो there is increasing need of risk professionals. आप बोलोगे सर 87,000 लोग हैं तो मेरा क्या काम? अब आप देखो वर्ल्ड, अब खाली इंडिया का बात करो आप, आज कोई भी चीज को अगर करना है तो उसमें क्या चीज का सबसे ज्यादा काम लगता है, वो है banking एंड नॉन, बेसिकली जो फाइनेंसिंग चैनल जो होता है, ठीक है ना। बैंक्स, insurance कंपनीज के बिना कोई भी चीज आगे नहीं बढ़ सकता है, and they sit on a lot of risk. तो वो रिस्क को मैनेज करने के लिए एक आदमी चाहिए जो कि हमारे जैसे लोग होते हैं, ठीक है। सबसे बड़ा चीज क्या है कि बहुत शॉर्ट टाइम में कंप्लीट किया जा सकता है। आप इसको अगर आप दोनों लेवल एक साथ देते हो तो आप छह महीने में कर सकते हो, अगर आप एक एक करके देते हो तो आप दस से बारह महीने में कर सकते हो। इसका एग्जाम साल में तीन बार होता है, ठीक है ना। बहुत ज्यादा कॉस्टली नहीं है, कॉस्टली है लेकिन बहुत ज्यादा कॉस्टली नहीं है। हमारा जो ट्रेनिंग फीस है वो सिक्सटी थाउजेंड पे आता है दोनों लेवल मिला के, एंड जो इंस्टीट्यूट रिलेटेड फीस है वो वन लाख फोर्टी पे आता है।
So 87,000 professionals are already working in the industry and India का इकोनॉमी जो है अगर आप उसको देखोगे 3 ट्रिलियन से अगर उसको 30 ट्रिलियन पे जाना है, तो ये हर चीज में आप देखेंगे रिस्क ऑफिशियल्स का काम है। जो हमारा जो सेंट्रल बैंक है आरबीआई, वहां पर भी रिस्क ऑफिसर्स का दरकार पड़ता है, but definitely that's a different route, but definitely this will be accredited there also. मतलब आप अगर ये कोर्स करते हो और अगर आपका मन है कि भाई मेरे को banking में ही, मेरे को आरबीआई की तरफ में कुछ जाना है या फिर मतलब मेरे को, तो वहां पर आपको ये कोर्स बहुत वैल्यू ऐड करके देगा। ये कोर्स कर लेने से वहां नौकरी लगेगा ऐसा नहीं है, बट वो उस प्रोसेस में आपको बहुत हेल्प करेगा। आज नॉलेज बिल्डिंग में आपको ये कोर्स बहुत हेल्प करेगा in finance and risk management banking, ठीक है। सो कौन कौन सी कंपनीज है? सो asset management कंपनीज है, कंसल्टिंग फर्म्स है, बैंक्स हैं। उसके बाद में आप देखो ये सब मैंने डाला, ये सारी की सारी कंपनीज जो हैं, ये सारी की सारी जो कंपनीज है, बैंक ऑफ अमेरिका है जो बोफा के नाम से जाना, क्रेडिट सूस हो गया, Deloitte, BlackRock, E N Y, Moody's. तो Moody's is basically credit rating agency, ठीक है ना। सो हर एक कंपनी जो finance एस्पेक्ट में रिस्क के साथ में डील कर रहा है उसको FRM का दरकार पड़ेगा एंड पड़ रहा है, ठीक है। सो job opportunities में आपके कैसे कैसे आपको ऑप्शंस मिल सकते हैं। रिस्क एनालिस्ट हो गया, पोर्टफोलियो का हो गया, Financial कंट्रोलर हो गया, इक्विटी एनालिस्ट हो गया, ठीक है। So let's talk about the pay package. Sir एकदम मुद्दे की बात पे आइए, हम लोग कोई भी कोर्स आज करते हैं तो सबसे पहले हमको पे का बताइए। सो एक जो ग्रेजुएट है, जो fresh graduate है, वो खाली अगर ग्रेजुएट है एंड अगर उसके साथ में उसने FRM किया है, सो वहां पर आप एक नीश क्रिएट करते हो in finance and banking sector jobs, ठीक है ना। सो बेसिकली क्या होता है कि आप एक देखोगे India में जो टॉप 30 कॉलेजेस है, ठीक है, मैं टॉप 30 कॉलेजेस का बात करता हूँ, तो वहां से अगर आप ग्रेजुएशन करते हैं तो आपका जो एवरेज में जो पे लगता है वो लगभग 4 से 5 लाख का लगता है। कुछ कुछ अगर आप देखोगे तो जो एकदम नीश कॉलेजेस हैं, जो मतलब टॉप 5 कॉलेजेस, वहां वो एवरेज में 10 से 12 लाख भी जा सकता है। But this course basically can help you with somewhere around a hike of 20 to 40%. It can make a difference. And अगर आप ये कोर्स करते हो, सो बेसिकली आप ज्यादा प्रोबेबिलिटी होता है आपका that you will get into the finance sector jobs and risk management jobs. Okay, so basically they look for professionals those who are doing FRM. Okay, so if you are in your third year or maybe in your second year and or maybe in your first year, so आपको ये लगता है कि सर इसमें तो मैंने एक दो बार देखा है बहुत ज्यादा क्वांट्स है, सो वो क्वांट हैवी है, बट आप देखोगे exam में जो क्वेश्चंस आते हैं 30% प्रैक्टिकल आते हैं, बाकी एप्लीकेशन बेस्ड आते हैं, लेवल 1 एंड लेवल 2 में, दोनों में ही। तो बेसिकली वो चीज आपको बेसिक से सीखने में हो सकता है एक दो महीना ज्यादा लगेगा, बट बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है कोई भी चीज इसमें।
आज जैसे आप देखोगे लेवल वन में there are four topics, level two में there are six to seven topics जो आपको पढ़ने हैं, तो उसमें क्या होता है आपको एक बहुत अच्छा आइडिया लग जाएगा रिगार्डिंग क्वांट आपका, उसके बाद में आपको finance का, financial प्रोडक्ट्स का, ठीक है ना, रिस्क मॉडल्स का, जो इवेंट्स हुए हैं, ठीक है, आपका risk management में फाउंडेशंस अच्छा बनेगा, the different types of risk that a bank faces और any organization faces, be it operational risk, market risk, credit risk, okay, liquidity risk. So ये सारे टाइप के जो रिस्क होता है। अब जैसे मान लो operational risk कि भाई अगर अमेजन का वेबसाइट रुक जाए तो उसको कितने का नुकसान होगा और उसको कैसे मिटिगेट किया जा सकता है, आप समझ रहे हो। तो बेसिकली बहुत सारे ऑप्शंस एंड एवेन्यूज खुलते हैं आपके, एंड बेसिकली एक नॉर्मल ग्रेजुएट जो है वो कम से कम एफर्ट लगा के एक अच्छा रिस्क प्रोफेशनल बन सकता है by joining the FRM program, ठीक है ना। तो ये जो average pay package जो मैंने लगाया है, ये अब अब कोई अगर एमबीए ऑलरेडी है तो वो बोलेगा सर मेरा तो पैकेज है बीस लाख का, तो मैं ये कोर्स क्यों करूं? अगर मेरा बीस लाख का ऑलरेडी पैकेज है, आपने तो यहाँ पर छह से दस लाख लिखा है। This is for fresh graduates जो कुछ नहीं कर रहे हैं एंड जो FRM कर सकते हैं, they can complete in six months to one year of time. अब कोई ऑलरेडी एमबीए है, कोई सीए है, कोई Actuary है, कोई सीएफए है जो ऑलरेडी दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस लाख के पैकेज में काम कर रहा है। So by doing this course they can expect better profiles and yes they can also expect a salary hike of twenty to fifty percent. Okay, the risk management is basically booming in India. Okay, आप देखोगे जो भी लोन्स, आप देखो पास्ट में जितने भी सारे banking फ्रॉड्स हुए हैं, ठीक है ना, सो लोगों का रिलायंस धीरे धीरे करके वापस से रिस्टोर हो रहा है banking चैनल्स पे। अभी रिसेंट में आपने देखा येस बैंक का जो हुआ था। तो basically there is lot of scope in the risk management sector. Okay, so इसके बाद में अगर आप देखेंगे, आपको जो चीफ रिस्क ऑफिसर है डेफिनेटली एज अ फ्रेशर आपको नहीं मिलेगा, but definitely that's the aim कि भाई यहाँ आपको पहुंचना है, ठीक है ना। So these are some of the roles आपको ट्रेजरी में मिल सकता है, ठीक है ना, आपको कंप्लायंस uh, में मिल सकता है, ठीक है। सो बेसिकली ऑडिट, आप बोलोगे सर ऑडिट तो सीए करता है, बट ऐसा नहीं है, ठीक है ना। सो बेसिकली risk management का एक एस्पेक्ट है ऑडिट, ठीक है। सो बेसिकली आपको उसमें भी आपको मिल सकता है, ठीक है ना। So these are some of the roles that FRMs are working on. Okay, so अभी आप देखो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, इस पे मैं थोड़ा सा बात करना चाहूंगा, एंड नॉलेज लेवल का क्या है कि भाई कौन कर सकता है इस कोर्स को। सो, अगर आप देखोगे, just give me a moment, या ओके, सो अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले हम लोग एलिजिबिलिटी का बात कर सकते हैं। कोई भी जो स्टूडेंट जो क्लास ट्वेल्व पास है वो इसको कर सकता है, तो कर सकता है और क्या करना चाहिए उसका मैं डिफरेंस अभी समझा देता हूँ। तो कोई भी क्लास ट्वेल्व पास है तो वो कर सकता है, तो बाकी लोग तो कर ही सकते हैं, ठीक है ना। क्लास ट्वेल्व पास बच्चा FRM कर सकता है, दो साल का वर्क एक्सपीरियंस देना होता है। So basically that is within five years of time, ठीक है ना। So basically that is also not a big problem. Once you clear both the levels, एक सर्टेन टाइम के अंदर में आपको दो साल का एक्सपीरियंस सबमिट करना होता है, ठीक है ना। So that is again not a problem to get your FRM designation. So वो सारे जो प्रोसेस है उसमें हम लोग आपको हेल्प करेंगे, जैसे two years of relevant work experience within five years of your completion of both the levels, ठीक है ना। अब जैसे सबसे ज्यादा जो मेल जोल जो कोर्स खाता है, जो आप देखोगे लोग जनरली Actuaries के साथ में FRM करते हैं, लोग सीएफए के साथ में FRM करते हैं, क्योंकि सिलेबस बहुत मिलता जुलता है एंड एग्जेम्पशंस भी हैं। जैसे अगर आप FRM करते हो तो आपको Actuaries का एक पेपर में एग्जेम्पशन भी मिलता है, that is the SP level exam. And किसको करना चाहिए, जिसको इंटरेस्ट है फाइनेंशियल मार्केट्स में, रिस्क में, banking में, ठीक है ना। आपको जैसे बहुत जन को होता है कि भाई मेरे को गोल्डमैन में काम करना है इन एक्सवाईजेड डिपार्टमेंट, तो वैसे नहीं होता है। You need to basically streamline your courses along with that. अब जैसे बहुत लोग होता है वो लोग को एमबीए करना होता है, तो आज जैसे आपका ग्रेजुएशन चार साल का हो गया है, तो आपका एमबीए का जो प्रेप है वो तो थर्ड ईयर से चालू होगा ना, तो आप पहला दो साल में क्या करोगे? आप अगर Actuaries करते हो वो काफी लंबा कोर्स हो जाता है, आप अगर सीएफए करते हो वो भी थोड़ा लंबा कोर्स हो जाता है। तो आप ऐसा कोर्स चुनो ना जो बेसिकली आप कंप्लीट कर सको, आधा अधूरा क्यों करना है? आज अगर आप क्लास ट्वेल्व से भी चालू कर रहे हो, आप, आप जस्ट फर्स्ट ईयर में आए हो, तो अगर आप FRM एक से डेढ़ साल में कंप्लीट कर लेते हो, तब आप अगर एमबीए का प्रिपरेशन चालू करते हो, that's the best thing. आपने ऑलरेडी एक डिग्री ले लिया है, आपने ऑलरेडी एक प्रोग्राम कंप्लीट कर लिया है, फिर आप अपना एमबीए का प्रेप चालू कर रहे हो, तो आपका टाइम का टाइम यूटिलाइज हो गया और आपको प्रेशर भी नहीं लेना है कि भाई बाद में मेरा ये बैलेंस, बैलेंस लेवल्स क्लियर होगा कि नहीं होगा, वो सब आपको नहीं करना है। You have already earned the FRM का सर्टिफिकेशन, ठीक है। So this is basically the eligibility part. इसके बाद में uh, आप देखोगे मैंने आपको दिखाया 87,000 प्लस प्रोफेशनल्स कर चुके हैं, आपको करियर में एडवांसमेंट मिलेगा। एंड बेसिकली आप देखोगे जो है आज के दिन पे सबको क्या है ना, एक आप देखोगे एक जो इन्वेस्टर आपके घर पे भी ऐसे बात होता होगा कि कोई भी जब अपॉर्चुनिटी का बात होता है तो पापा मम्मी पहले यही पूछते हैं कि इसमें रिस्क कितना है, इसमें रिस्क कितना है, इसमें रिस्क कितना है। तो हर एक इन्वेस्टर जो है ना उसको यही रहेगा इसमें रिस्क कितना है। तो वो रिस्क कितना है उसको बताने के लिए, उसको मापने के लिए, उसको मिटिगेट करने के लिए कौन है? हमारे जैसे लोग हैं। तो बहुत ही डाइवर्सिफाइड आप देखोगे इसका जो स्टडी कंटेंट है एंड बहुत इंटरेस्टिंग स्टडी कंटेंट है। You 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 can basically do it in some of the programming software जो हम लोग आपको सिखाते हैं इसके साथ में like on spreadsheets and definitely AI and machine learning is there. अब समझने के लिए हम लोग आपको जो banking मॉडल्स है वो भी आपको दिखाएंगे। So that's again a plus point, आप जितने अच्छे तरीके से इसको कर सकते हो, ठीक है ना। So definitely someone who is doing any of the finance courses, be it CA, MBA, Actuary, CFA, और उसके साथ आप कुछ भी कर रहे हो, आप ACCA कर रहे हो, आप CPA कर रहे हो, आप कुछ भी कर रहे हो, FRM is something that can go with any of the courses. Okay, and regarding the time commitments, it's basically every day you need to study 2 hours. So it's also suitable to the working professionals. अगर आप already finance sector में काम कर रहे हो, insurance sector में काम कर रहे हो, आपको आपका career advancement करना है, you are just bored with the uh, 5% 10% increment that you're getting. So definitely do something which is relevant to your work. Okay, and definitely with better profiles as well. So basically, how can you achieve the uh, designation? You need to pass both the levels of FRM. So part 1 is 100 MCQs and part 2 is 80 MCQs. You need to have minimum 2 years of uh, relevant experience and then you get the FRM certification. ठीक है ना? So for example, अगर आप कॉलेज के फर्स्ट ईयर में भी खत्म कर लेते हो, then आपके पास में 5 साल रहेंगे। एंड बेसिकली इसका जो वर्क एक्सपीरियंस होता है ना, that is very easy, मतलब वैसा नहीं कि बहुत ज्यादा उसमें कॉम्प्लिकेशंस हैं। आप जो भी काम करते हो, इंटर्नशिप करते हो, आप सबको उसमें प्रॉपर वे में वर्क एक्सपीरियंस में दिखा सकते हो, ठीक है ना। So that's again a positive point about this. So basically आप देखो, अगर आप अभी हमारे साथ में चालू करते हो तो क्या है आपका रोड मैप। सो आप लेवल 1 नवंबर में दे सकते हो। सो बेसिकली लेवल 1 जो आप नवंबर में देंगे उसका last date to register in the GARP website is July 31st and the prep time is 3 months only, 3 to 4 months for level 1। अभी आपके पास में एक परफेक्ट 4 मंथ्स का टाइम है। And for level 2 we are aiming the May 25 attempt. इसके एग्जाम्स जो है वो साल में 3 बार होते हैं, ठीक है। एंड इसका 4 घंटे का exam होता है। एग्जाम्स होते हैं आपके मई, अगस्त एंड नवंबर में। अब बहुत लोग बोलेंगे सर मेरा तो मई और नवंबर में कॉलेज का भी exam होता है। तो बेसिकली मई और नवंबर में जो कॉलेज का जो exam होता है ना, इसमें एक दिन पे ही exam नहीं होता, एक विंडो रहता है। एक आपको अप्रोक्सीमेटली एक हफ्ते का विंडो मिलता है। जैसे नवंबर में है आपका 9 से 15, तो 9 से 15 के बीच में आप कोई भी एक दिन स्लॉट बुक करके आप exam दे सकते हो। आपको exam में बैठने के लिए आपको एक पासपोर्ट चाहिए होगा जो आज के दिन पे महीना भर में बन जाता है। The easiest to make is passport, ठीक है ना। तो आपको exam में बैठने के लिए एक पास, एक वैलिड पासपोर्ट चाहिए होता है। एंड बेसिकली आपको गार्प में जो वेबसाइट में जो रजिस्ट्रेशन वगैरह करने होंगे, that's a very simple process, तो उसमें हमारी टीम आपको पूरा हेल्प करेगी, ठीक है ना।
And it's a CBT computer based testing और इसका ऑन साइट exam होता है। बेसिकली पियर्सन के टेस्ट सेंटर्स होते हैं जो आपको वहां पर जाके exam देना होता है, ठीक है ना। And almost every location in India you will get the test center, so that's again not a problem, ठीक है ना। सो काफी स्प्रेड आउट है इसके जो टेस्ट सेंटर्स है, वो भी कोई दिक्कत वाली बात इसमें नहीं है, ठीक है। So level 2 is again 80 MCQs and their duration is 4 hours. उसका टाइमर कभी स्टॉप नहीं होता है, आपको वॉशरूम ब्रेक वगैरह जो भी लेना होता है तो वो बेसिकली, अ, आपको उसी में करना होता है, ठीक है ना। तो ये चीज है। So if you talk about, uh, how can you clear level 1, आप देखोगे इसमें there are 4 parts. So 20% weightage जो आपका लेवल 1 में है वो financial मार्केट एंड प्रोडक्ट्स पे, सॉरी, uh, 20% वेटेज जो आपका है that is in foundations of risk management, okay, and, uh, 20% is in, uh, quant analysis which is, uh, quant, जिसमें आपको बेसिक लेवल पे हम लोग स्टैटिस्टिक्स से चालू करते हैं, that what is probability, what is random variable, जितने भी सारे financial मार्केट्स एंड प्रोडक्ट्स हैं उसके बारे में आपको नॉलेज मिलेगा, उसका जो वेटेज है 30% है। एंड बेसिकली जो रिस्क के जो मेजर्स जो होते हैं, रिस्क टूल्स जो होते हैं, that is valuation and risk models जो है, उसका वेटेज 30% है। So basically there are 4 topics in level 1 that you need to study. On an average, you need to study 200 hours and currently you're having 4 months of time. So 3 to 4 months of time is sufficient to prepare for level 1. अब जैसे मान लीजिए अगर आपके पास 2 महीने का टाइम है तो आपको दिन में 5 से 6 घंटे करके पढ़ना पड़ेगा, तभी जाके आपका क्लियर होगा लेवल 1, ठीक है ना। एंड यस, हमारा जो LMS है basically since it's a computer based, तो हमने भी हमारा उसी तरीके से बनाया है, तो उसमें आपको 3000 प्लस MCQs मिलेंगे फॉर लेवल 1 एंड 3000 प्लस MCQs मिलेंगे फॉर लेवल 2 टू सॉल्व, ठीक है। सो बेसिकली आप अगर देखोगे तो चार क्या-क्या टॉपिक्स हैं। आपका जो कम वेटेज वाला जो टॉपिक्स है लेवल 1 में, that is 20% is in, uh, foundations of risk management and 20% is in quantitative analysis and 30% जो है आपका financial मार्केट एंड प्रोडक्ट्स है एंड 30% जो है आपका वैल्यूएशन एंड रिस्क मॉडल्स पे है। Similarly in level 2, if you see level 2 में there are 6 topics, there are 5 topics broadly, okay. So basically current issues is there, operational risk is there, credit risk is there, market risk is there, and liquid and treasury risk management is there. Okay, so, uh, it's there. I guess, uh, we have just, uh, missed, there is, there is, uh, um, अच्छा, market risk is there, yeah, okay. So level 2 का जो prep है थोड़ा सा, uh, exotic है, ठीक है ना। Level 2 का जो prep है वो थोड़ा सा exotic है। So level 2 में आपको थोड़ा सा effort ज्यादा लगाना पड़ता है, that is why we have put in, uh, 250 to 300 hours of, uh, effort in level 2, but definitely level 1 पे अगर आपका बेस बहुत अच्छा बनता है तो बहुत सारे टॉपिक्स आपको ओवरलैपिंग भी मिलेंगे, ठीक है ना। सो लेवल 2 में आप देखोगे आपको 5 to 6 months of prep चाहिए एंड, uh, 3 घंटा एवरेज में आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है ना। So that's basically the basic, uh, funda of FRM, okay. And, uh, इसके बाद में अगर आप देखोगे सो इसका जो फीस है, फीस स्ट्रक्चर जो है, so that, uh, let's see. So आप अगर देखोगे, uh, इसमें क्या होता है ना, आपका एक अर्ली रजिस्ट्रेशन होता है और एक स्टैंडर्ड रजिस्ट्रेशन होता है। तो एक वन टाइम आपका एनरोलमेंट फीस लगता है, आपका एक वन टाइम एनरोलमेंट फीस लगता है, वो आपका लगभग चार सौ डॉलर का लगता है, जो इंडियन वैल्यूएशन में लगभग thirty three thirty four thousand के आसपास आता है। आपका जो एग्जाम फीस लगता है लेवल वन का एंड लेवल टू का, that is six hundred dollars each. So six hundred dollars रफली आपके पचास हजार रुपए होते हैं। तो दो बार आप एग्जाम दोगे लेवल वन एंड लेवल टू का, सो उसका आपका हो गया पचास हजार, पचास हजार, एक लाख आपका यहाँ हो गया। एंड जो आपका एनरोलमेंट फीस जो है, जो वन टाइम एनरोलमेंट फीस है, वो है आपका लगभग thirty three thirty four thousand, so one lakh thirty four हो गया। आप चार हजार रुपए का एक कैलकुलेटर हो गया टेक्सस B A two plus instruments, तो आपका वन लाख थर्टी एट हो गया। एंड हमारा जो ट्रेनिंग फीस है लेवल वन का that is thirty thousand and level two का that is thirty thousand. तो basically that is why we are providing hundred percent live classes, hundred percent recorded lectures, three thousand plus MCQs and mock test to practice, and it is totally as per the exam, uh, basically pattern. And we use, uh, basically a lot of, uh, prep providers, uh, resources as well. So basically that will help you to ace your, uh, preparation. ठीक है ना? So आप देखोगे, so this is, uh, अच्छा, अर्ली में और स्टैंडर्ड में एक फर्क होता है। सो अर्ली का जो डेट होता है वो पहले होता है, जैसे नवंबर के लिए it's your, uh, July end, okay. So early में क्या होता है ना कि आपका कम लगता है पैसा एंड स्टैंडर्ड में दो सौ डॉलर ज्यादा लगता है। तो रफली जैसा कि आप देख पा रहे हो सोलह से सत्रह हजार रुपए का फर्क पड़ता है between your early and your, uh, standard, uh, registration, ठीक है ना। सो अगर आप दोनों स्टैंडर्ड में करवाते हो तो आपका आठ सौ डॉलर लगेगा। आठ सौ डॉलर इज लगभग सिक्सटी सेवन थाउजेंड रुपीज। सो वहां आप देखोगे आपका टोटल कॉस्ट जो है वो बढ़ जाएगा। टोटल कॉस्ट बढ़ के आपका जहां आपका दो लाख रुपए लगता करिकुलम का, वही आपका two lakh, uh, two lakh forty, uh, two lakh forty, two lakh thirty five के आसपास में आ जाएगा, ठीक है ना। सिंस एग्जाम्स आर एक्सपेंसिव, हम लोग बहुत एक डिटेल्ड प्रेप प्रोवाइड आपको करेंगे ताकि फेल का बिल्कुल भी चांस ना रहे। And definitely just, uh, before registering for the exams, we will take a lot of tests so that yes, definitely, uh, you are hundred percent prepared for the exam. Since इसमें क्या होता है, अर्ली रजिस्ट्रेशन में आपको बहुत पहले, uh, रजिस्टर करना पड़ता है, तो फुल सिलेबस का तो नहीं, but definitely we'll check how things are going on, whether you are able to cope up or not, ठीक है ना। So definitely lot of, uh, live classes are there and वो एग्जाम के पहले तक चलती हैं। अभी करंटली जो हम लोग एग्जाम के लिए जो लाइव क्लास का जो पैटर्न फॉलो कर रहे हैं, that's the morning class, evening class, afternoon class and weekend batch. तो ये सारे एक ही हैं, बट अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग टॉपिक्स की क्लास होती हैं। तो बेसिकली जो आपका मिस हो जाएगा वो आप बैकअप में कर सकते हो, जो आप कर रहे हो वो भी आप बैकअप में दोबारा से देख सकते हो फॉर रिविजन। सो मॉर्निंग में हमारा जो क्लास होता है that is nine A M, evening में हमारा जो क्लास होता है that is six P M, afternoon में जो होता है that is three P M, and Saturdays and Sundays हम लोग ज्यादा करके क्लास कराते हैं, दो-दो घंटा होता है। एंड उसका जो टाइमिंग रहता है मोस्टली वो मॉर्निंग एंड आफ्टरनून ही रहता है, इवनिंग पे नहीं रहता है वो। So this was a little bit of the update.
So yes, आप exam fees जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, सो exam fees जैसे अर्ली में आपका लगभग पचास हजार रुपये लगता है एंड स्टैंडर्ड में आपका ये लेवल टू का है, सो आपका स्टैंडर्ड में इट्स सिक्सटी सेवन थाउजेंड के आसपास। सो यहाँ पर जो था that was level one. So level one का आपका अर्ली में जैसे आपका जो टाइमलाइन है, अभी जैसे आप सबसे पहले ट्रेनिंग ज्वाइन करते हो उस समय आपका थर्टी थाउजेंड रुपीज लगता है, then it's basically eighty five thousand rupees जो uh, आप लेवल वन का फीस जो देते हो, so that is eighty five thousand rupees जो आप इंस्टीट्यूट को पे करते हो, जो गार्प इंस्टीट्यूट है उसको पे करते हो, and you are paying training fees thirty thousand rupees to us. उसमें बेसिकली आपका सब कुछ इंक्लूडेड रहता है। सो, अभी अभी में आपका जुलाई जुलाई में लगभग आपका वन लाख फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास का एक्सपेंस हो जाता है। उसके बाद में जब आप लेवल टू की ट्रेनिंग ज्वाइन करते हो तो दैट्स अगेन थर्टी थाउजेंड, चार हजार रुपए का कैलकुलेटर अभी लोगे जुलाई में। So now basically you are spending most of the money, you are spending रफली one point two lakhs now, and uh, in the month of December when you're joining us for level 2, then at that point of time you're paying 30,000 rupees, and the early registration for level 2 will be January end. So at that point of time you're paying us again uh, 50,000. You're paying to the institute, basically the GARP institute, you're paying uh, 50,000 rupees. Okay. So अगर आप देखोगे टोटल जो आपका ब्रेकअप है, ब्रेकअप जो है आपका ब्रेकअप जो है कॉस्ट का, आप इंस्टीट्यूट जो है बेसिकली जो गार्प इंस्टीट्यूट है उसको आप वन लाख फोर्टी थाउजेंड रुपीज पे करते हो एंड आप एक्चुएटर्स को पे करते हो sixty thousand rupees in total. So that's basically GARP institute को आप पे करते हो लगभग एक लाख पैंतीस हजार रुपया एंड हमको आप सिक्सटी थाउजेंड रुपीज पे करते हो for the prep prep thing. So I'll just uh, revise uh, regarding the fees because that's uh, very important. So it's very simple. आप सबसे पहले आपको ट्रेनिंग लेना होता है। सो, जब आप ट्रेनिंग लेते हो आप उस समय हमको पे कर रहे हो थर्टी थाउजेंड एंड आप गार्प इंस्टीट्यूट को पे कर रहे हो लगभग एटी फाइव थाउजेंड। फिर आप लेवल टू की जब ट्रेनिंग लेते हो तो आप थर्टी थाउजेंड हमको पे करते हो एंड आप इंस्टीट्यूट का जो exam फीस जो है वो आपका फिफ्टी थाउजेंड रुपीज है। तो that's how the total of two lakh rupees is coming. Yes, the pass rates are really good. The pass rates are approximately 50%. Okay, so yes, it's not that difficult with good prep. So, uh, and it definitely carries value along with whatever professional course you're doing. So this is the trend that we have analyzed over the last 10 years, uh, 20 attempts. So it's close to 50% on an average that you can see. So this is the list of calculators uh, that are approved, but definitely the best is Texas Instruments BA2 Plus Financial Calculator. That's what we use in the uh, in the classes. Okay, and definitely lots of uh, calculator hacks we are going to teach you.
So there are few FAQs that I'm going to discuss. So you, yes, definitely you can give your FRM exam after class 12. Duration is uh, up to one year, like six months to one year. It depends on the intellect and how you are catching up the syllabus. Can I start preparing for the FRM uh, while still in class 12? The answer is no. You can do it once you clear your class 12 exams. So once you have appeared for class 12, then definitely you can start preparing for that. So can I, uh, how does the FRM certification complement other finance related courses? Uh, so definitely it's an add-on, it's a good plus course, and definitely it has individual value as well. So it's, it's basically the best and effective utilization of time for an MBA aspirant who is planning to go for MBA. And definitely we all have a, a time in our life जब हमको लगता है कि यार हमारे पास छह महीना से साल भर खाली हमको कुछ करने को नहीं है। So that's where you can upskill yourself. And आपको ये देखना पड़ेगा कि टाइम अभी कहाँ जा रहा है। हम लोग जा रहे हैं रिस्क के तरफ में, इतना सारा जो क्लाइमेट रिलेटेड जो रिस्क हो रहा है, डेफिनेटली हमको ये नहीं पता चलना है इस कोर्स में कि बारिश होगी कि नहीं होगी, बट उसका जो financial risk है वो डेफिनेटली हम लोग हमारे टूल्स के साथ असेस कर सकते हैं। सो अगेन आप देखोगे what technological skills should I develop, वो हम लोग आपको पूरा चीज कराएंगे। जैसे अभी हमारा Excel का भी वर्कशॉप हो रहा है, बेसिक जो होता है आपका Excel हो गया, Financial Modelling हो गया, आपका एसक्यूएल हो गया, आपको जो स्टॉक मार्केट्स जो है, एंड आपका जो मशीन लर्निंग हो गया, एआई रिलेटेड हो गया, तो वो सब बेसिकली हम लोग आपको टेक स्किल्स हमारे कोर्सेज में ही करवाएंगे। So how does the FRM certification compare? Definitely comparison नहीं मैं बोलूंगा, मैं बोलूंगा कॉम्प्लीमेंट बहुत अच्छा करता है CA, MBA, CFA, CPA and actuaries के साथ में। CA and FRM is a yes very very good combination. लोग बहुत बोलते हैं कि FRM टफ है और, और होना भी चाहिए, और होना भी चाहिए, क्योंकि मतलब टफ है तभी तो उसका वैल्यू है ना, तभी तो वो चैलेंजिंग है, तभी तो वो वैल्यू है कि सब लोग नहीं कर पाते हैं। So definitely we should take it up as a challenge. Tougher than MBA, देखिए ऐसा कोई कंपैरिजन नहीं है कि FRM tougher than MBA है, बट uh, मैं ये बोलूंगा कि अगर आप एमबीए कर रहे हो तो उसके साथ साथ भी आप कर सकते हो, और अगर आप एमबीए के लिए जा रहे हो तो भी आप कर सकते हो, बिकॉज एक बैकअप ऑप्शन रहना बहुत अच्छा रहता है। Can FRM and actuarial science be pursued together? Definitely yes. FRM के साथ मैं बोलूंगा सबसे ज्यादा अच्छा जो जाता है वो है eco honours, maths honours, stats honours. Definitely BCom, BBA, BMS is there, but definitely आपको अगर uh, जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं जिनको बिल्कुल भी क्वांट्स का नॉलेज नहीं होता है, सो उनको भी बिल्कुल डरने की बात नहीं है, बिकॉज हम लोग का एकदम पूरा स्क्रैच से चालू होता है क्वांट्स का भी। लाइक आपका टेंथ तक भी अगर मैथ्स है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग आपको पूरा वो अच्छे से करवा देंगे। So that's again not a problem. So this was a short basically uh, description on FRM course. Now, if anybody is having any doubt, then I can clear that. You all can uh, ask your doubts.
Anybody having any doubt? Uh, yes, Parth, you will get uh, one exemption in SP level paper if you qualify FRM. So आपको एक exemption मिलता है SP level पे, तो आपको एक ही SP देना होगा। सो बेसिकली जो FRM करते हैं मैं उनको यही सजेस्ट करता हूँ कि आप इन्वेस्टमेंट Actuary पे जाओ, क्योंकि एक आप SP5 दे सकते हो जिसका कंटेंट FRM से बहुत मैच खाता है, और एक आप SA पेपर दे सकते हो। सो बेसिकली SP5, uh, SA7 आप ये दोनों कर लो, और FRM करने से आपका इन दोनों का नॉलेज बहुत बढ़ जाएगा। सो इन अ नटशेल आपका ये जो है ना, आपका CM2, SP5, SA7, ये सब आपके बहुत ईजी हो जाते हैं मतलब FRM के साथ। सो finance वाले जो पेपर्स हैं वो वो काफी ईजी हो जाते हैं। Yes, anybody else, any any query, any query जो भी है। कॉस्ट स्ट्रक्चर तो I guess yes definitely Rohit, definitely you can do FRM with CS1 because quants जो है आप देखोगे, क्वांट्स आप सीख रहे हो अभी, स्टैट्स आप सीख रहे हो, सो आपका 20% बहुत अच्छे से कवर हो जाएगा। तो एंड उसके अलावा भी आप देखोगे ना, जैसे बाकी में भी आपका मशीन लर्निंग वगैरह तो अच्छे से आप कर सकते हो, मतलब क्योंकि देखो आपका जो Actuaries का जो exam है वो या तो आपका सितंबर में होगा, तो सितंबर के बाद में आपके पास पूरा दो महीना रहेगा फुल्ली फोकस करने के लिए। बट अभी आपको रजिस्टर करके Classes चालू करने पड़ेंगे, क्योंकि क्या आपको हर रोज पढ़ना पड़ेगा, तो वो चीज़ है काफी इंटरेस्टिंग हो जाता है, मतलब बहुत अच्छा प्रेप है, बहुत इंटरेक्टिव प्रेप है इसका। Yes, any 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 other query जो भी कोई पूछना चाहेगा, any other query? Okay, CS1 है, okay Rohit, then definitely you should go for it because अभी आप देखोगे आपके पास चार महीने का टाइम है, तो आप जैसे आप CS1 के Classes कर रहे हो, आप उसके साथ साथ आप इसके भी Classes कर सकते हो। So definitely you should go for it. Okay, so definitely I hope so I am able to explain you the mapping of the cost structure. अभी आप हमको फीस पे करते हो, आप फिर गार्प में रजिस्ट्रेशन करते हो, वो आप अपने कार्ड से करते हो, एंड then आपका जब लेवल वन का exam हो जाता है, if you are confident enough then you can join us for level two, and आपका जो लेवल टू का जो रजिस्ट्रेशन होता है उसमें आपका पचास हजार रुपये लगता है। So thirty, eighty five, thirty, fifty, and आपका अभी कैलकुलेटर का लगेगा four thousand rupees. So this basically the cost structure. Anybody else, any query? Uh, Parth basically actually digs deep into those concepts which FRM uh, basically helps you cover from uh, not from very depth, but at a good level, I'll say. And FRM is more focused towards the finance aspect. So in actuary, we study more about from the insurance aspect, but here we are studying more from the finance, stock markets, and uh, banking aspect. Anybody else? Any, any query?
Okay, so thank you all of you for joining, and we'll keep hosting more such sessions. And in the next of the sessions, which we'll be keeping in August, we'll be basically having active discussions with, uh, can I get job after CS1 and CM1? Yes, definitely, Rohit, you can, you can. देखो नीश बहुत अच्छा बनता है, उसमें तो कोई डाउट है ही नहीं. So definitely yes, you can. So we'll be keeping, we'll be copying more, uh, qualified FRMs, those who are from diverse backgrounds. So that will help open your minds much, much, much more, and keep in touch in our YouTube channel, because there we are posting daily one MCQ of FRM that you can just check how exam style MCQs are. So that's again going to help you make up your mind. Okay. Thank you all of you.